हेलो एन वेलकम गाईज आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपको जो है अपने फोन में जूम एपलिकेशन में जब भी आप सभी लोग यहाँ पे साइंग अप करते हैं तो यहाँ पे आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आती है यहाँ पे लिखा रहता ह है साइंग अप फैलेड यह और नॉट इलिजिबल टू साइंग अप फॉर जूम एट इस टाइम तो अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम आती है तो इस वीडियो में मैं आपको इसका सॉलूशन बताने वाला हूं तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको ब करेंगे तो तो उसके बाद यहां पे आपको साइंग अप पे क्लिक करने के बाद यहां पे आपको जो है अपना ब्रत डे यहां पे जो है एंटर करना है जो की आपको जो एज है वो यहां पे 18 साल से उपर होना चाहिए तब ही गईज आप यहां पे इसको यूज कर पाएं और उसके बाद दोस्तो आपको जो है अपने फोल में इस application को यह zoom application है उसको long press करिएगा और application information पर जाएगा उसके बाद जो है आपको यहाँ पर application information पे click करना है और यहाँ पर आपको जो है बागी सारे जो permissions दिखाए दे रही है तो यहाँ पर आपको सभी permissions को allow कर लेना है उसके बाद आपको यहाँ पे डेटा यूसर्स पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको mobile data का जो option है उसको इस तरीके से enable कर लिजिए और ok कर लिजिए जैसे ही आप इस तरीके से setting करेंगे तो दोस्तो आपकी जो problem है वो solve हो जाई तो अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दिजिए और channel को subscribe कर लिजिए